महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पिछले सात वर्षों से पेट्रोल, डीजल व गैस के दर बढ़ाकर जनता की लूट कर रही है। सतत कीमतें बढ़ाकर सरकार अपनी तिजोरी भर रही है। लोकसभा व विधानसभा उपचुनाव में भाजपा को मिली करारी हार के बाद केंद्र सरकार ने तीन नवंबर को केंद्रीय उत्पादन शुल्क में कटौती कर पेट्रोल पर पाँच रुपये व डीजल पर दस रुपये कम किए। वहीं दूसरी ओर सेस लगाकर जनता को लूटने का सिलसिला जारी है। मुंबई के गांधी भवन में आयोजित पत्रकार परिषद में नाना पटोले ने कहा कि वर्तमान में देश में पेट्रोल पर सत्ताईस दशमलव नब्बे रुपये व डीजल पर इक्कीस दशमलव अस्सी रुपये केंद्रीय उत्पादन शुल्क लिया जा रहा है। नियमानुसार राज्य सरकार को पेट्रोल पर ग्यारह दशमलव सोलह रुपये व डीजल पर आठ दशमलव बहत्तर रुपये मिलना आवश्यक है। 2020-21 में राज्य सरकार को पेट्रोल पर प्रति लीटर तेरह दशमलव सोलह रुपये देने की बजाय केवल छप्पन पैसे दिए गए थे। वहीं डीजल पर बारह दशमलव बहत्तर रुपये की बजाय केवल बहत्तर पैसे दिए गए। केंद्र सरकार ने अठारह रुपये रस्ते विकास सेस व चार रुपये कृषि सेस लगा दिया। सेस का हिस्सा राज्य को नहीं मिलता। इस वजह से उत्पादन शुल्क कटौती करने से राज्य को मिलने वाला हिस्सा और कम हो गया है। सेस के माध्यम से केंद्र सरकार सामान्य जनता और राज्य सरकार का आर्थिक शोषण कर रही है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की दर कम होने के बाद भी देश में पेट्रोल एक सौ दस रुपये और डीजल सौ रुपये प्रति लीटर दर से मिल रहा है। ये एक तरह से जनता की लूट ही है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कम कीमत होने से पेट्रोल साठ रुपये लीटर होना चाहिए, लेकिन केंद्र सरकार दर कम न कर जनता को आर्थिक संकट में डाल रही है। भाजपा मांग कर रही है कि केंद्र की तरह ही राज्य सरकार भी कर में कटौती करे, लेकिन ये केवल केंद्र द्वारा फैलाए गए आंकड़ों का भ्रमजाल है। पंजाब, राजस्थान में वहां की कांग्रेस सरकार ने पेट्रोल डीजल पर कर कम किया है, उसी तरह महाराष्ट्र सरकार ने भी किया है।